मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि बड़े डेटा बेसिस में से डेटा कैसे निकालना है आपने, ठीक है। तो डेटा निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है और कहाँ से आप डेटा अच्छे वाला ले सकते हैं रियल लाइफ, उसके लिए गूगल पे जाएं। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखें गूगल डेटा सर्च, लिख दिया। ये डेटा सर्च का पूरा सर्च इंजन है गूगल का, आप यहां से डेटा ले सकते हैं, बड़े वाला डेटा, ठीक है। और यहीं पे लिखें, आपको केगल का या कहीं का भी होगा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। फॉर एग्जांपल मुझे शौक है, से फॉर एग्जांपल किस चीज का डेटा निकालें, हम निकाल लेते हैं car prices data for car prices, car की प्राइसेस का। तो कैगल का भी यहाँ पे मौजूद है, यूएस के अंदर भी मौजूद है, कंज्यूमर इंडेक्स भी है, and there are many other data set. Original data sets हैं ये, ओरिजिनल जिन्हें बोलते हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक करें, केगल पे जाएं, वहां से आप डेटा ले सकते हैं, ठीक है। तो आप इस यहाँ से सर्च कर सकते हैं डेटा। एक तो ये है, दूसरा एक और आ, है Machine Learning रेपोजिटरी है, Machine Learning data repository. तो UCI machine learning data repository है, यूसीआई Machine Learning, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया इरविन, ये उनकी है जी। यहाँ पे आला किस्म के बड़े बड़े डेटा सेट्स पड़े हुए हैं एंड ये डेटा माइन है, बहुत बड़ी डेटा माइन है, which can actually help you a lot to work on your own data set. तो आप यहाँ डेटा सेट्स पे क्लिक क्लिक कर सकते हैं। तो इस तरीके से डेटा सेट आ गए, आयरस से लेके बड़े वाले डेटा सेट पड़े हैं। तो आपने लेफ्ट साइड पे जाना है, डेटा टाइप, आपने टेबुलर डेटा पे क्लिक करना है, ठीक है, टेबुलर डेटा, क्योंकि आप अभी टेबुलर डेटा पे हैं। फिर आपने सब्जेक्ट एरिया सेलेक्ट करना है, कोई भी आपका जो अच्छा लगता है आपको। फॉर एग्जांपल मुझे अच्छा लगता है जी बिजनेस का, मैं I am just giving an example. ये कर लिया क्लिक। फिर टास्क पे जाना है, आपने कोई Machine Learning का टास्क नहीं करना, आपने सिर्फ प्रॉपर ईडीए करना है, ठीक है। तो आपने वो वाला डेटा निकाल लेना जिसका ईडीए करना है। एट्रीब्यूट का मतलब है कितने कॉलम्स हैं, लेस देन टेन कॉलम या दस से सौ, ये आप पे डिपेंड करता है कितने आप अपने आप को पानी में समझते हैं। दस वाला करना है, सौ कॉलम वाला करना है, या सौ से ज्यादा कॉलम वाली डेटा को आपने छेड़ना है। So you can click on that. For example मैं लेस देन टेन पे क्लिक करता हूँ, फिर मैं इंस्टेंसेस पे क्लिक करता हूँ। ये है नंबर ऑफ रोज, पता है ना एट्रीब्यूट और इंस्टेंसेस का। तो यहाँ पे आप लेस देन सौ नहीं करना, आपने सौ से हजार या मोर देन हजार। अगर आपका सिस्टम बहुत हैवी है तो मोर देन थाउजेंड, अगर नॉर्मल है तो सौ से हजार, ठीक है। एंड देन एट्रीब्यूट टाइप, आप यहां से न्यूमेरिक, कैटेगोरिकल और मिक्स्ड, मिक्स्ड पे क्लिक करेंगे ताकि आपको सारी चीजें समझ आए। So this is how you have to do. और किसी भी एक नीश पे आप करने के बाद यहां से, सॉरी।
चेक करते हैं, हमारे पास फिलहाल डेटा कोई नहीं आया तो बिजनेस में नहीं है तो हम किसी और में चेक करेंगे। कंप्यूटर साइंस में एक डेटा आ गया, इंजीनियरिंग में, गेम में, बल्कि इसको मैं ओपन ही रखता हूँ। तो ये हमारे पास तकरीबन एक ये वाला डेटा सेट है, data set on UBS classification, clinical establishment. तो अगर हमारे पास बाकी डेटा सेट अगर हमने रखने हैं तो इसको ओपन भी कर देंगे, so that's not a problem अगर अवेलेबल ना हुए। Machine learning के लिए अवेलेबल होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। बाय द वे आप यहाँ पे अपना डेटा सेट सर्च करें, ये इस तरीके से आपके पास टेबुलर डेटा तकरीबन 19 डेटा सेट है। 19 में से यहाँ से भी चूज कर सकते हैं। डेटा सेट की ये वाली जो कार प्राइसेस या डिफरेंट किस्म की गूगल डेटा सेट से भी देख सकते हैं। ये दो मेजर डेटाबेस हैं इस वक्त के लिए, बाद में लेटर ऑन मैं आपको और बताऊंगा। ये दोनों डेटाबेस से कोई भी आपने डेटा सेट लेना है और उस पर ईडीए परफॉर्म करना है आपने। वो ईडीए आपने आईपीवाईएनबी और पीडीएफ के अंदर मुझे सेंड करना है और डेडलाइन आप बता दें कब तक होना चाहिए।